हेलो गाइस, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। I hope कि मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं। बस इसी तरह से आपका प्यार, आपका Support मुझे देते रहिए और हो सके उतने मेरे वीडियोस को Share कीजिए। नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आपको अगला वीडियो कौन सा चाहिए या आगे चल के आपको कौन से वीडियोस चाहिए। मैं आपके कमेंट्स को ज़रूर लाइक करता हूँ और ज़रूर पढ़ता हूँ। हो सकता है कि हर एक कमेंट का रिप्लाई देने का टाइम नहीं मिलता, लेकिन मैं लाइक ज़रूर करता हूँ हर एक कमेंट को। और प्लीज़ मेरे वीडियो को Share और लाइक कीजिए ताकि मुझे वीडियोज़ बनाने में और भी ज़्यादा मज़ा आए। जैसे कि आपको मालूम है कि ऑनलाइन कोर्स हम लोग जल्दी शुरुआत करेंगे, लेकिन उसमें फ़िलहाल बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है, उसमें और तीन चार महीना तो आप पकड़ के चलिए लग जाएगा। लेकिन ऑफलाइन बैचेस अभी नेक्स्ट बैच के शेड्यूल हम लोग ने डिक्लेयर कर लिया है कि नेक्स्ट बैच जो कि electronics की जून में होने वाली है, एम्बेडेड सिस्टम की जुलाई में होने वाली है और इलेक्ट्रिकल की अगस्त में होने वाली है। तो आप में से अगर किसी को भी इंटरेस्ट है तो ये बैचेस हमारे यहाँ पे मुंबई के सेंटर में होने वाली है और हम लोग फ्रेंचाइजी के लिए भी देख रहे हैं और किसी को हमारी ब्रांचेस चाहिए दिल्ली वगैरह किधर भी, तो आप मुझे प्लीज़ कांटेक्ट कीजिए इसी नंबर पे, तो हम लोग आपको सहायता करेंगे आपके वहाँ पे भी ब्रांच खोलने के लिए। तो ये जो बैचेस रहेगी मुंबई ब्रांच में होने वाली है। तो अगर आपको इसकी पूरी डिटेल में जानकारी चाहिए तो मुझे इस नंबर पर कॉल कीजिए, आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी। चलिए आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, AC dc. हालांकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि कमेंट ज़रूर कीजिए आप हर वीडियो के नीचे, और अगर आपको कोई चीज़ में दिक्कत आ रही है तो भी कमेंट ज़रूर कीजिए। तो ये बहुत सारे लोगों ने मुझे AC dc के लिए कमेंट किया है, इसके लिए खास ये वीडियो बनाया गया है। ओके, चलिए आज के वीडियो की और शुरुआत करते हैं। AC का मतलब है Alternative Current और dc का मतलब है Direct Current. शायद आप में से बहुत सारे लोगों को मालूम रहेगा AC का और dc का मतलब, लेकिन इस वीडियो में कुछ अलग दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस वीडियो में मैं कुछ अलग तरीके से आपको AC dc समझाने की कोशिश करूँगा। ओके, लेकिन इसकी जो शुरुआत करते हैं उसकी history से शुरुआत करेंगे। ये चीज़ आपने देखी रहेगी, बहुत सारी जगह पे ये चीज़ आपको देखने मिल जाएगी जिसको हम लोग इलेक्ट्रिकल पोल बोलते हैं। लेकिन पहले के ज़माने में और आज के ज़माने में इलेक्ट्रिक पोल में बहुत सारे डिफरेंस है। मैं इसके मटेरियल की बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें AC और dc supply की बात कर रहा हूँ। चलिए इसकी जो शुरुआत करते हैं, उसकी शुरुआत जो हुई थी वो थी इन महाशय से। इनका नाम है Thomas Edison. ये बहुत ही जाने माने साइंटिस्ट है। इन्होंने इतने सारे रिसर्च किए कि हम लोग काउंट भी नहीं कर सकते। ओके, इन्होंने सबसे पहले मोशन पिक्चर्स यानी कि कैमरा का भी डेवलपमेंट इन्होंने ही बताया। वॉइस रिकॉर्डिंग सिस्टम भी इन्होंने ही सबसे पहले डेवलप किया हुआ है। इवन ऐसे तो इतने सारे रिकॉर्ड्स उन्होंने बना चुके हैं, मतलब इन्वेंशन किए कि काउंटलेस इन्वेंशन जिसको हम लोग बोल सके, इतने सारे इन्वेंशन उन्होंने किए। इन्होंने एक बहुत ही बेहतरीन इन्वेंशन किया जो कि है इलेक्ट्रिक बल्ब यानी कि Light Bulb का। हालांकि Light Bulb का इन्वेंशन करते करते उन्होंने और कई सारे चीज़ों का उसके साथ साथ में इन्वेंशन कर दिया है, लेकिन ये Light Bulb आज हमारी ज़िंदगी में इतनी रोशनी डाल रही है। हर जगह पे आप देखोगे तो लाइट यानी इलेक्ट्रिक के बिना काम ही नहीं होता, राइट। तो इनका जो इन्वेंशन किया है वो है Thomas Edison.
ओके, मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत जानने की ज़रूरत है कि इलेक्ट्रिसिटी की शुरुआत कहाँ से हुई, यानी हमारे घर पे जो पावर आ रहा है आज, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। तो ये पूरी शुरुआत का श्रेय जाता है Thomas Edison को। ये साइंटिस्ट काफ़ी बेहतरीन साइंटिस्ट माने जाते हैं। काफ़ी सारे रिसर्च और काफ़ी सारे कामयाबी के बाद इन्होंने अपनी खुद की इलेक्ट्रिकल कंपनी स्टार्ट की थी। ये इलेक्ट्रिकल कंपनी जो है, ये Thomas Edison कंपनी का ही एक electricity distribution नाम का एक कंपनी उन्होंने चालू किया। हालांकि सबसे पहले उन्होंने उन्होंने न्यूयॉर्क सिटी में अपना सबसे पहला एक्सपेरिमेंट किया और पल स्टेशन जो है वहाँ का, वहाँ पे उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना चालू किया। लेकिन इनकी जो इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोडक्शन थी वो पूरी बेस थी dc supply के ऊपर, यानी कि Direct Current. आपको मालूम है Direct Current कहाँ से मिलता है? बैटरी पे से, राइट। आजकल जो हम लोग बैटरी का प्रयोग करते हैं ना, उसमें से जो सप्लाई मिलता है, पावर जो मिलता है, वो क्या रहता है? dc करंट रहता है। तो उन्होंने एक जनरेटर के ज़रिए जो पावर बनाया वो था dc supply, ओके। और पहले 59 कंज्यूमर्स को उन्होंने सप्लाई दिया गया था, ओके, dc वोल्ट का। ये था 110 वोल्ट का। और इसके ज़रिए उन्होंने पूरी, ये आप बाजू में फ़ोटो दिख रहे हैं कि पूरी आजू बाजू सब रोशनी दिख रही है। ये सबसे पहली तस्वीर है नाइनटी सॉरी एटीन एटीज़ की, जहाँ पे सबसे पहली बार रोशनी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के ज़रिए रोशनी पाई गई थी रात के समय। अगर ये पूरा श्रेय जो जाता है वो एडिसन कंपनी को ही जाता है। हालांकि उन्होंने एक पूरा खुद का एक मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, इलेक्ट्रिसिटी कैसे डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी, इसका पूरा सिस्टम उन्होंने बनाया था। ये उसका कागज़ है, ये उसका कुछ फ़ोटोज़ है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जनरेटर है, यहाँ पे electricity distribution करने के लिए जो कैसे सप्लाई होगा हर घर पे, ओके। इन्होंने पूरा रिसर्च किया था उसके ऊपर और पूरी एक प्रणाली बनाई थी जिसके ज़रिए घर घर तक रोशनी या इलेक्ट्रिक बल्ब जल पाए, ओके। लेकिन ये पूरा जो रिसर्च उन्होंने किया था वो पूरा dc के बेसिस पे ही किया था। ये देखिए यहाँ पे आपको जो तस्वीर दिख रही है ये एक स्टीम जनरेटर है, यानी बाष्प के जरिए बिजली पैदा की जाती थी जो कि dc बिजली थी, और इसके ज़रिए घर घर तक बिजली को पहुंचाया जाता था। लेकिन ये जो dc करंट जो उन्होंने बनाया था, ये इसकी कुछ लिमिटेशंस थी। क्या लिमिटेशन थी? तो जहाँ पे ये स्टेशन रहता था, यानी मान लो कि इसकी dc की फैक्ट्री बनाने यहाँ पे है, मतलब मैं जहाँ पे बैठा हूँ वहाँ पे फैक्ट्री है, तो मेरे आजू बाजू खाली दो किलोमीटर के अंदर तक ही मैं बिजली को सप्लाई कर सकता हूँ, उससे ज़्यादा दूर तक मैं सप्लाई नहीं कर पाऊँगा, ओके। ये उसका लिमिटेशन था। क्यों? क्योंकि dc को बढ़ा नहीं सकते थे, ओके, बढ़ा नहीं सकते थे और उसको लॉन्ग डिस्टेंस पे भेज नहीं सकते थे, यानी मैक्सिमम दो किलोमीटर। यानी मान लो कि यहाँ पे अगर यहाँ पे आजू बाजू इलेक्ट्रिसिटी बनानी है तो यहाँ पे और एक फैक्ट्री उनको डालनी पड़ेगी, यानी यहाँ पे और एक जनरेटर बड़ा सा लगाना पड़ेगा, फिर यहाँ पे करना है तो यहाँ पे और एक, तो हर दो किलोमीटर के अंतर पे उनको एक जनरेटर प्रोड्यूस करना पड़ेगा, एक जनरेटर लगाना पड़ेगा, तभी जाके बिजली हर घर तक पहुँच पाएगी। तो ये काफ़ी सारी दिक्कतों के बाद एक नए साइंटिस्ट आए थे जिनका नाम है Nikola Tesla. ये टेस्ला जो है वो वो भी बहुत बेहतरीन साइंटिस्ट है, उन्होंने भी काफ़ी सारे रिसर्च किए। ये इन्होंने क्या किया, Thomas Edison के साथ में पहले काम किया, उनको समझाया कि dc की जगह पे हम लोग ac का प्रयोग करके हम लोग इस जो स्थिति को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन Thomas Edison ने कुछ उनको समझ में नहीं आया शायद, या उनकी जो dc में इन्होंने इतनी सारे करोड़ों करोड़ों उस ज़माने में इन्वेस्ट किए हुए थे, तो इसकी वजह से Nikola Tesla को उन्होंने ना बोल दिया। तो Nikola Tesla ने क्या किया कि खुद की एक मतलब पार्टनरशिप करके खुद की एक कंपनी उन्होंने डिज़ाइन की जो जो कि इलेक्ट्रिसिटी ही सप्लाई करेगी, लेकिन AC करंट के ज़रिए। और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ। क्यों? क्योंकि इसका एक ही मेन खासियत था कि ये AC करंट को वो दूर तक हम लोग भेज सकते थे, यानी कई हज़ारों लाखों किलोमीटर दूर भी अगर रहेगा तो भी हम लोग सप्लाई कर सकते थे ac supply, जबकि dc करंट जो था वो खाली दो किलोमीटर के रेडियंस में ही कर सकते थे। ओके, अभी आपके दिमाग में सवाल आ रहेगा कि ऐसा क्यों, ac को हम लोग इतना दूर तक कैसे भेज पाएंगे और dc को क्यों नहीं भेज पाते? तो इसका जो जवाब है वो है ट्रांसफार्मर। आपको मालूम है ट्रांसफार्मर का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ वो ट्रांसफार्मर का वीडियो देखिए। यहाँ पे होता क्या था, Nikola Tesla ने एक ऐसा जनरेटर बनाया, ओके, जिसको Alternative Current जनरेटर या alternator कहा जाता है। ये देखें यहाँ पे मैं, ये इनको इन्वेंशंस है कुछ, मैं बता देता हूँ कि Nikola Tesla जो है उन्होंने इतने सारे इन्वेंशन किए। एक्सरे मशीन इन्होंने बनाई थी, रेडियो उन्होंने बनाया, रिमोट कंट्रोल इन्होंने बनाया, इवन रोबोटिक्स की जो शुरुआत हुई थी वो भी टेस्ला ने ही किया था। सो वायरलेस कम्युनिकेशन की शुरुआत भी उन्होंने की, AC करंट की सप्लाई, फिर इलेक्ट्रिक मोटर की सप्लाई। तो ये जो चीज़ें हैं, ये इनोवेशंस जो है वो टेस्ला, Nikola Tesla ने बनाया था। नहीं, इतने सारे इनोवेटिव थे और काफ़ी सारे उन्होंने साइंटिस्ट मतलब काफ़ी सारे रिसर्च करने के बाद ये सब चीज़ें उन्होंने डेवलप की थी। इनका जो मेन फोकस था वो था ac, और पूरा जो सिस्टम आज हम लोग जो वापर रहे हैं हमारे घर पे सप्लाई जो government हमको देती है वो बदौलत है Nikola Tesla की, क्योंकि उन्होंने ac supply की शुरुआत की थी, उन्होंने सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूट किया था ac supply. ओके, तो ये बनता कैसा था? तो Nikola Tesla ने जो ac supply generator जो बनाया वो कुछ इस प्रकार का था। AC can produce using a drive called alternator, यानी एक ऐसा मशीन बनाया जिसको हम लोग alternator आज की तारीख में कहते हैं। ओके, ये alternator क्या करता था कि जो इलेक्ट्रिकल फ्लो है, यानी यहाँ पे दो चुंबक है और बीच में एक जो है कम आर्मेचर है, राइट। ये आर्मेचर को एक जो रॉड है ये इधर इधर लगा हुआ है और दूसरा रॉड यहाँ पे लगा हुआ है, और जैसे ही ये घुमाएंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जनरेट होगा और जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे इस तरह से मूव हो गए। और यहाँ पे बाजू में आप ग्राफ देख सकते हैं कि ग्राफ किस तरह से, मतलब पहले जब ये अलग पोजीशन में रहेगा तो ऊपर आ जाएगा, फिर नीचे की साइड में आएगा, फिर वापस ऊपर, फिर नीचे।
तो ये है AC, Alternative Current, इसके लिए उसको कहा जाता है। This device is a special type of electric generator design to produce alternative current. यानी जो टेस्ला ने सबसे पहले जो जनरेटर बनाया वो कुछ इस प्रकार का था कि वो Alternative Current जनरेट पाए। A loop of wire is pen inside the magnetic field, ये loop of wire in magnetic field के बीच में रख दिया जाता है, which induce a current along with wire. The rotation of the wire comes can come from any number of means. यानी जो रोटेशन हो रहा है ये वायर का, वो कोई भी स्टीम से चला सकते हैं, पानी से चला सकते हैं, जिसको हम लोग आज हम लोग बोलते हैं hydraulic energy, steam energy, right. तो ये जो रोटर जो है ना, ना बीच का जो वायर घूम रहा है वो कोई भी फोर्स की वजह से हम लोग घुमा सकते हैं, and so on. Because the wire spins and enters a different magnetic polarity product, मतलब यहाँ पे जब ये वायर घूमता है तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, चेंज होते रहता है। तो उसकी वजह से the voltage and current alternative on the wire, here is the short animation of, यानी इसकी वजह से जो है ये वायर घूमने की वजह से यहाँ पे इस प्रकार की सप्लाई पैदा होती है, यानी एक बार प्लस एक बार माइनस, एक बार प्लस एक बार माइनस, इसको हम लोग बोलते हैं AC supply. ओके, तो ये Nikola Tesla की बदौलत ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था और आज इसी की रीज़न की वजह से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को वापर पा रहे हैं। मुझे मालूम है कि आपको ये एनिमेशन के ज़रिए पूरी तरह से जानकारी नहीं मिली, लेकिन मैं आगे आपको बता रहा हूँ, ये वीडियो को कंटिन्यू रखिए। देखिए ये कुछ इस प्रकार से होता है कि अगर मेरा वायर अभी मतलब जो वाइंडिंग है वो सी और जी की जगह पे है, तो यहाँ पे ये पूरा है, मतलब इस जगह पे आएगा तो ये ऊपर तक आएगा, और जी रहेगा तो ये पूरा नीचे की तरफ आएगा। ये जो चीज़ है ना, इसको हम लोग बोलते हैं साइकिल्स। ओके, ये एक साइकिल हुआ, मतलब ये हाफ साइकिल और ये हाफ साइकिल मिला के वन साइकिल हुआ। इसको हम लोग एक सेकंड में तकरीबन हमारे इंडिया में आज की तारीख में हम लोग पचास से साठ साइकिल पर सेकंड की रेशियो से हम लोग फ्रीक्वेंसी जो है पचास से साठ साइकिल है, इतने मतलब एक सेकंड में पचास से साठ साइकिल्स घूमते हैं, इतना आज हमारी फ्रीक्वेंसी है, आज के हमारे AC supply की फ्रीक्वेंसी है। ओके, मेरा जो ट्रांसफार्मर का वीडियो है उसमें गलती से मैंने मेगा हर्ट्स का कह दिया था, तो मेगा हर्ट्स नहीं है, सॉरी, ये हर्ट्स है, यानी पचास से लेकर साठ हर्ट्स की फ्रीक्वेंसी पे हमारा AC supply जो कि इंडिया में फ्लो होता है। ओके, ये कौन सी दिशा में वाइंडिंग रहेगा तो किस तरीके का सप्लाई आएगा वो यहाँ पे दिखाने की कोशिश मैंने की है। ओके, तो ये जब ये AC supply यहाँ पे बनता है, मान लो कि ये पावर फैक्ट्री है जहाँ पे स्टीम इंजन के ज़रिए समझो बनाया AC supply, फिर ये ट्रांसफार्मर के ज़रिए यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस लाइन पे भेजा जाता है, यानी ये समझो इधर से इधर आया, ट्रांसफार्मर के ज़रिए एकदम दूर तक लेकर आया, फिर वापस स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के ज़रिए हमारे घर तक आती है बिजली। ये बिजली को लाने की जो प्रोसेस है ये सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूट किया था Nikola Tesla ने। ओके, इस सप्लाई को हम लोग बोलते हैं AC supply. dc में इतनी जानकारी, dc बहुत कम, यानी dc समझो दो किलोमीटर के आसपास ही चल सकता था। इसका रीज़न है कि उसमें ट्रांसफार्मर अटैच नहीं कर सकते थे। आपको मालूम रहेगा तो ट्रांसफार्मर जो है dc को सप्लाई नहीं कर सकता। ओके, वो खाली ac पे ही चलता है। Okay, due to dual end, मतलब इसमें दो लाइन होने की वजह से इस तरह से होता है। ये मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से जनरेट करता करता है कि ये दूर तक वो सप्लाई को बड़ा, मतलब जो वोल्टेज को बड़ा करके हम लोग दूर तक उसको भेज पाता है। ये केवल ac के सप्लाई में ही पॉसिबल है। इसके लिए dc जो है वो फेल गया, जो Thomas Edison की जो थियरी है वो फेल गई, लेकिन Nikola Tesla की थियरी के ज़रिए आज हम लोग उस इलेक्ट्रिसिटी को वापर रहे हैं। तो ये थोड़ी सी नज़र डालते हैं dc में क्या रहा है ऐसा। तो ac में अगर आपने देखा रहेगा तो यहाँ पे देखो आपको दो रिंग दिखाई देती है, राइट, Alternative Current के, या इसको हम लोग बोलते हैं alternator. ओके, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे ना तो यहाँ पे कम्युनिकेटर यानी कम्यूटेटर बोलते हैं बेसिकली इसको, यहाँ पे एक ही दिखाई देगा, जिसके साथ में ये देखो ये वाइंडिंग को अटैच किया गया है। जैसे ही कोई फोर्स यहाँ पे जनरेट होता है तो यहाँ से जो सप्लाई पैदा होता है वो है dc. ओके, ये dc मतलब AC generator को ही थोड़ा सा अल्टरेशन करके dc में भी आप बदल सकते हैं, या dc को जनरेटर में थोड़ा सा चेंजेस करके आप ac बनाते हैं। And AC generator equipped with a device called commutator, okay, can produce DC. Use of DC called as rectifier that converts AC to DC. हाँ, आज की तारीख में अगर आप देखोगे घर में अगर एलसीडी टीवी है या काफ़ी सारे कंप्यूटर्स है, तो ये जो सप्लाई जो लेता है भले AC supply लेता है लेकिन ac पे नहीं चलता, ये dc पे ही चलता है, क्योंकि अंदर रेक्टिफायर लगाया रहता है। ओके, या आज की हमारी बैटरी लेके तो बैटरी में से जो हमको मिलता है वो केमिकल से ऑफकोर्स बैटरी बनाई रहती है, वो भी हमको dc supply ही देता है। ये कहाँ से मालूम पड़ा? तो Thomas Edison ने ये रिसर्च किया था। हालांकि <clears throat> Thomas Edison का रिसर्च इतने काम में नहीं आता है, हाँ काम में आता है कभी हमारे मोबाइल की बैटरीज की बात करो या हम लोगों को कोई चीज़ें बाहर लेकर जानी है, गाड़ी का स्टार्टर की बात करो तो वहाँ पे dc supply की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर घर में इस्तेमाल करने की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे dc इस्तेमाल नहीं किया जाता, ac का ही इस्तेमाल हमको करना पड़ता है। तो ये जो मेजर डिफरेंस क्या है dc और ac में, तो देखो dc कुछ इस प्रकार से दिखता है, स्ट्रेट लाइन। ओके, इसमें फ्रिक्वेंसी जो है वो ज़ीरो है। ओके, जबकि इसकी जो फ्रीक्वेंसी थी मैंने आपको बताई थी कि 50 से 60 हर्ट्स, क्योंकि ये एक सेकंड में ऐसे, मतलब ये एक साइकिल हुआ, वैसे 50 से लेकर 60 साइकिल के बीच में पसार होता है, इसलिए हम लोग उसको बोलते हैं Alternative Current, क्योंकि एक बार प्लस एक बार minus, plus minus plus minus plus minus, इस तरह से। इसमें कोई दिशा फिक्स नहीं थी प्लस और माइनस की, जबकि dc के अंदर प्लस और माइनस की दिशा फिक्स रहती है। Okay, in DC supply the electrical electric change current only flow in one direction है। dc में क्या होता है कि जो इलेक्ट्रिक फ्लो होता है वो प्लस से लेकर माइनस, या इलेक्ट्रॉन जो फ्लो होता है माइनस से लेकर प्लस, ओके, एक ही दिशा में फ्लो होता है।
ओके, लेकिन जो AC में है, AC में हर बार उसकी पोलैरिटी चेंज होगी। ओके, मतलब यहाँ से जाएगा फिर यहाँ, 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 ऐसा। ये आगे आपको डायग्राम में दिखाता हूँ, देखो इस तरीके से। ये देखो dc का जो सप्लाई रहता है वो कुछ इस प्रकार से जाता है। ओके, ये करंट कैसे मूव होता है ना वो दिखा रहा है। जबकि AC का देखो इसमें प्लस और माइनस जैसा कोई सिस्टम नहीं है इसमें, क्योंकि हम लोग ने फ्रिक्वेंसी का निशान दिखाया है यहाँ पे, साइकिल का निशान बताया, इसका मतलब इसमें प्लस माइनस जैसा कोई सिस्टम नहीं रहता। इससे देखो इसके इलेक्ट्रॉन्स आगे जा रहे हैं पीछे जा रहे हैं, आगे जा रहे हैं पीछे जा रहे हैं, यही हमारा AC का सप्लाई है। ओके, चलिए अभी इसमें मैं आपको बल्ब लगा के दिखाता हूँ प्रैक्टिकली, तो आपको कैसे समझ में आता है और अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए एक एनिमेशन है जिसके ज़रिए आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ये जो एनिमेशन है इसमें मैंने बैटरी का प्रयोग किया, ये बैटरी है। जैसे ही बैटरी को स्टार्ट कर दी जाए तो देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स ऐसे फ्लो हो गए और ये मेरे बल्ब को चालू रखेंगे और इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स यानी कि करंट मेरा मूव होने वाला है। तो मेरा जो बल्ब रहता है ना वो कंटिन्यूसली ऑन रहता है, ये dc supply के अंदर होता है। ओके, ये dc supply के अंदर जैसे ही लेकिन मेरी बैटरी डाउन हो गई तो मेरा क्या हो जाएगा, बल्ब बंद हो जाएगा। ओके, वहाँ पे ही अगर मैं बात करूँ AC supply की, तो AC supply में प्लस और माइनस जैसा कोई सिस्टम नहीं रहता है। तो इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है ना या करंट जो है ना वो एक बार आगे जाएगा फिर पीछे, फिर आगे फिर पीछे, फिर आगे फिर पीछे, और बल्ब जो है ना वो कुछ एक सेकंड में हमारी फ्रीक्वेंसी यानी 50 से लेकर 60, तो एक, एक सेकंड में 50 से 60 बार बंद चालू बंद चालू बंद चालू इस तरह से होगा। लेकिन ये चीज़ हमारी आंखों को नहीं दिखाई देती है, हमारी आंखों को खाली दिखाई देगा कि चालू है बल्ब, लेकिन ये एक सेकंड में 50 से 60 बार बंद और चालू होता है, इसलिए हमको चालू दिखाई देता है हमारी आंखों को। लेकिन यहाँ पे देखो मैंने आपको प्रूफ करके बताया है कि AC supply कुछ इस प्रकार से होता है और dc supply कुछ इस प्रकार से होता है। ओके, ये हमारा प्रूफ है। तो ये AC supply का प्रूफ है। देखो इसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो आगे पीछे आगे पीछे, और dc में एक ही दिशा में आगे बढ़ते रहता है। Electric flow moves in one direction और ये अल्टरनेट डायरेक्शन, इसलिए उसको AC बोला गया है। ओके, तो I hope कि मेरा ये वीडियो आपको आसानी से समझ में आया। बस इसी तरह से प्लीज़ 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 आपका प्यार बरसाते रहिए। प्लीज़ अगर आपने Subscribe नहीं किया तो Subscribe कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को। अगर आपने Share नहीं किया तो प्लीज़ Share कीजिए इस वीडियो को, और कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आपको अगला वीडियो कौन सा चाहिए, तो मैं उस वीडियो को बनाने की कोशिश करूँगा। I hope कि मेरा ये वीडियो भी, वीडियो का कॉन्सेप्ट आपको अच्छी तरह से समझ में आया है। अगर आपको कुछ डाउट है तो मुझे प्लीज़ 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 आप मेल कर सकते हैं या व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। मेरा नंबर तो ऑलरेडी आपके पास रहेगा। Okay, thanks for listening.